हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अप्रैल से लेकर टेंथ अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और मैं अभी आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज़ के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का मुझे इंस्टा पे मैसेज आया, मैम हम आपको कॉल करना चाह रहे हैं, आपका नंबर नहीं मिल रहा है। और हो सकता है कि जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा और आप अपना पर्सनल सेशन भी बुक करा सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of wands and emotional loss. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं, किसी चीज़ को लेकर या फिर इन जनरल भी इमोशनली लो फील कर रहे हैं, एक प्रेशर, एक टेंशन भी महसूस कर रहे हैं। और देखिए जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि शायद आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं, जितना आप कर सकते हैं आप उससे भी ज़्यादा काम कर रहे हैं, आप लोगों को ना नहीं कह पा रहे हैं। और देखिए बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है Pisces कि इसी प्रेशर को आप ऑफलोड करें, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम करें, बहुत ही प्यार से आप लोगों को भी ना कहना सीखें। और देखिए हो सकता है कि जो चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं आप बहुत ज़्यादा उन पे फोकस कर रहे हैं और इसीलिए कहीं इमोशनली लो भी आप फील कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Pisces कि कुछ चीज़ें हो सकता है कि आपके हिसाब से ना चल रही हों, लेकिन बहुत सारी चीज़ें इमोशनल लॉस का कार्ड कहता है कि आपकी लाइफ में अच्छी भी हैं और जब आप उन पे फोकस करेंगे तो आप एक बेटर एनर्जीज़ अपने लिए लेकर आएंगे और बेटर एनर्जीज़ यूनिवर्स की तरफ से भी आप अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करेंगे। तो नटशेल में देखिए फिर से मैं कहूँगी अपने बर्डन को ऑफलोड करना बहुत इंपॉर्टेंट है और जो चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी हैं उन पे फोकस आप ज़रूर करें।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the world and stand your ground. तो देखिए द वर्ल्ड का कार्ड कहीं एक फेज़ के कंप्लीट होके नए फेज़ के शुरू होने की बात करता है और कहीं फॉरेन कंट्री से रिलेटेड किसी एक्टिविटी के भी होने की बात करता है। और देखिए स्टैंड योर ग्राउंड का कार्ड इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड कुछ चैलेंजेस, कुछ इश्यूज़ भी रहने की बात करता है। तो देखिए स्पेसिफिकली देखें तो हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर आप पीछे बहुत एफर्ट कर रहे थे, आप कंप्लीट करना चाह रहे थे, तो कहीं इस वीक वो चीज़ कंप्लीट हो रही है। या फिर कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई चैप्टर, कोई फेज़ आपकी लाइफ में एंड हो रहा है, नया चैप्टर, नया फेज़ शुरू हो रहा है और बहुत you know अच्छा भी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप फॉरेन कंट्री ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर फॉरेन कंट्री से रिलेटेड फिर से मैं कहूँगी कोई एक्टिविटी आपकी लाइफ में हो रही है। देखिए ये जनरल रीडिंग है, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन ब्रॉडली स्पीकिंग वर्ल्ड का कार्ड कहीं सक्सेस की भी बात करता है, अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस की तरफ से एक एप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन भी मिलने की बात करता है। और देखिए स्टैंड योर ग्राउंड का कार्ड कहता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस भी चीज़ में आप बिलीव करते हैं उसके लिए आप स्टैंड्स लें और बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली जो भी छोटे मोटे इश्यूज़ हैं उनको आप फेस करें। और देखिए ऐसा आप करेंगे तो पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज इस वीक बहुत ग्रेट दिख रही हैं। और प्रोफेशनल फ्रंट में भी देखिए मैंने आपको एक दो गाइडेंस दी है, उसको आप फॉलो करेंगे तो प्रोफेशनल फ्रंट की एनर्जीज़ को भी आप बेटर कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए रिफ्यूजिंग टू सी का कार्ड है और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आप बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं। और देखिए जब भी भी Pisces हम ऐसा करते हैं तो टेम्परेली तो you know better हम फील करते हैं, टेम्परेली हम इश्यूज़ को, प्रॉब्लम्स को अवॉइड करते हैं, लेकिन बैक एंड पे ये इश्यूज़, ये मसले बहुत बड़े होते रहते हैं और एक दिन ये इतने बड़े होते हैं कि हम चाह के भी इनको इग्नोर नहीं कर पाते हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। देखिए इंग्लिश में एक कहावत भी है, a stitch in time saves nine. जब कोई भी चीज़ छोटी हो उसको हम उसी टाइम सॉल्व कर लेते हैं, उसी टाइम डील कर लेते हैं, तो उसे बड़ा होने से हम बचा लेते हैं। तो देखिए अगर आप इनडिसाइसिव हो रहे हैं या फिर किसी चीज़ को लेकर आप एक्शन लेना चाह रहे हैं, नहीं ले रहे हैं, क्योंकि सिंपली आप चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं, तो फिर मैं आपको कहूँगी कि ऐसा आप ना करें।
आप you know upfront होके चीज़ों को डील करें। और देखिए यहाँ पे पर्सनल फ्रंट के लिए भी स्टैंड your ground का कार्ड कहता है, जिस भी चीज़ में आप बिलीव करते हैं उसके लिए आप स्टैंड्स लें, उसी से रिलेटेड आप अपने व्यू पॉइंट्स बहुत ही असर्टिवली अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस या फिर जो भी लोग आपके आसपास हैं उनसे कहें। एंड चक्रा से आप लोगों के लिए सोलर प्लेक्सस चक्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।